पहिले पहिल हम कैनी छठी मैया परब तोहार। कि मुंबई से बिहार में आना, चूँकि बिहार से मैं हूँ, बिहार मेरा मतलब मेरी माँ है, मेरी माटी है, मुंबई मेरी मौसी हो गई अब। क्योंकि क्या अरे हिलेला बम्बे दिल्ली, हिलेला बम्बे दिल्ली, हबड़ा सहरिया, लचकेला बहंगी झुमेला बिहरिया, लचकेला बहंगी झुमेला बिहरिया।
नमस्कार दोस्तों, मैं Bihari babu Hemraj, बड़े को प्रणाम और छोटे को शुभ प्यार। दोस्तों अभी छठ का सीजन चल रहा है और छठ मैया भी बिहार में सबसे ज़्यादा छठ पर्व मनाया भी जाता है। तो चलिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि मुंबई से चलकर आज आए हुए हैं pankaj pal जी, जो मुंबई में इतने अच्छे अच्छे गाने गाते हैं, जो सोशल मीडिया पर काफ़ी पहले ही से वायरल हैं और काफ़ी काफ़ी ऐसे जो हीरो और हीरोइन हैं उनसे भी मिल चुके हैं। और जब गणेश चतुर्थी जब पूजा किया जा रहा था तो ना जाने कितने लोगों से, अच्छे अच्छे सिंगरों से और अच्छे अच्छे लोगों से और अच्छे अच्छे स्टार से भी मिल रहे हैं दोस्तों। तो आ जाइए, उन वो हमारे चैनल पर आए हुए हैं Bihari babu Hemraj पर, जो बहुत ही अच्छे जो छठ गीत भी गाने वाले हैं। तो सबसे पहले पंकज जी आ जाइए और हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
जी नमस्कार। आप जितने भी Bihari babu Hemraj को देख रहे हैं, जितने भी श्रोता हैं, सभी को मेरा दिल से प्रणाम। और आज हम लोग छठ के पर्व पे उपस्थित हैं, सभी को छठ पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई।
तो चलिए ज़्यादा देर करते हुए नहीं और ज़्यादा बातें नहीं करते हुए, तो सबसे पहले हम चाहेंगे कि आप भी बिहार से हैं मगर मुंबई में आप रहते हैं, ये अलग बात है। तो हम चाहते हैं कि छठ का एक नगमा जो है से छेड़िए।
जी बिल्कुल। और आई मैं sharda sinha जी का ये गाना गा रहा हूँ। शारदा जी हमारे बीच नहीं रही, मैं बहुत मतलब अंदर से दुखित हूँ एज अ कलाकार, लेकिन चलिए एक उन्हीं का गाना है। हम्म, करी हा क्षमा छठी मैया, भूल चूक गलती हमार, भूल चूक गलती हमार, पहिले पहिल हम कैनी छठी मैया परब तोहार, छठी मैया परब तोहार।
तो दोस्तों हमारे बीच sharda sinha जी जो हैं नहीं रहे और उनको बार बार नमन है।
नहीं रही।
आज उनके जो गाने जो हैं काफ़ी अच्छे हैं और चर्चित हैं। आपको याद होगा कि मैंने प्यार किया में भी एक गाना सैड सॉन्ग जो गाई थी काफ़ी वायरल हुई थी और हमेशा एक पान खाना, पान चबाना और उसको खा कर गाना शायद ये सिंगरों में किसी में नहीं है जो एक महिला सिंगर में जो था। आ, तो चलिए हम चाहते हैं कि मुंबई से कैसे आना हुआ आज अपने बिहार में।
देखिए क्या है कि मुंबई से बिहार में आना, चूँकि बिहार से मैं हूँ, बिहार मेरा मतलब मेरी माँ है, मेरी माटी है, मुंबई मेरी मौसी हो गई है।
हम्म। हम्म
क्योंकि क्या है कि <clears throat> हम लोग बिहार में तो पले बड़े हैं, लेकिन आगे बढ़ने के लिए, काम करने के लिए, एक अच्छा प्लेटफॉर्म के लिए आपको मुंबई जाना पड़ेगा।
हम्म हम्म
तो मैं घर में छठ था, मेरी माँ छठ कर रही है, तो छठ के लिए मैं आया हूँ और मैं सोचा कि हमरे जितने भी लोग हैं उनसे मिलूँ, लोगों से बात करूँ।
हम्म हम्म
यही कारण है कि आज आया हूँ इधर मैं।
हम्म। तो चलिए दोस्तों, तो हम चाहते हैं कि और अभी छठ का सीजन भी चल रहा है, आज खरना भी है, आज प्रसाद शाम में हम लोग खाने भी जाएंगे एक दूसरे के यहाँ।
जी बिल्कुल, हाँ बिल्कुल।
तो दूसरा जो जो गाना है, जो छठ गीत है, उसे आप गुनगुनाइए।
अरे हिलेला बम्बे दिल्ली, हिलेला बम्बे दिल्ली, हबड़ा सहरिया, लचकेला बहंगी झुमेला बिहरिया, लचकेला बहंगी झुमेला बिहरिया, कि पगड़ी पहिर जब बान्हे पगड़िया, पियरी पहिर जब बान्हे पगड़िया, लचकेला बहंगी झुमेला बिहरिया, लचकेला बहंगी झुमेला बिहरिया, कि असली में परब हई यूपी बिहार के, लगले में होई जाला सारा संसार के, लगले में होई जाला सारा संसार के, कि असली में परब हई यूपी बिहार के, लगले में होई जाला सारा संसार के, लगले में होई जाला सारा संसार के, पियरी पहिर जब, पियरी पहिर जब बान्हे पगरिया, लचकेला बहंगी झुमेला बिहरिया, लचकेला बहंगी झुमेला बिहरिया।
अभी भी Pawan singh के दीवाने लोग काफ़ी लोग हैं, खास करके बिहार में तो हैं ही और अदर स्टेट में, अदर कंट्री में भी Pawan singh के लोग दीवाने हैं।
जी बिल्कुल जी,
अभी जल्दी में दो पिक्चर निकाले थे, हिंदी पिक्चर, और जिसमें दो गाने गाए थे और काफ़ी फेमस हुआ।
जी बिल्कुल।
तो अच्छे हाँ हाँ
स्त्री टू और विद्या, स्त्री टू और विद्या की शादी या फिर क्या है, वो राजकुमार राव जी का है फिल्म है, होता है।
हाँ हाँ हम्म।
हम्म, का चाही बांस के बहंगिया, बहंगी लचकत जाए, बहंगी लचकत जाए, होई ना आदित मल सहैया, बहंगी घाटे पहुँचाए, बहंगी घाटे पहुँचाए।
अच्छे, आप गांव से, औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट से, बिहार से आप मुंबई पहले गए, तो वहाँ कैसे आप रहे, कैसे आप संघर्ष किए, इन लोगों को बता दीजिए।
देखिए, जब मैं मुंबई यहाँ बिहार में था तो मुंबई जाने का ये हुआ कि मुंबई मेरा एक कार्यक्रम था और उससे पहले मेरा एक्सीडेंट हुआ 2018 में, 26 अगस्त 2018 को, यही ओबरा में ही जहाँ पे मैं हूँ अभी।
हम्म। हम्म।
उसके बाद मुझे मतलब काम तो मिले, सब चीज़ मिले, लेकिन मैं सोचा कि अब फिर अब रेगुलर प्रोग्राम ही हो रहा है, प्रोग्राम हो रहा है, आगे कैसे बढ़ा जाए।
हम्म।
तो आगे बढ़ने के लिए मैं सोचा कि चलो मुंबई चलते हैं। तो वहाँ हमारे भाई लोग ने मुझे, सब लोगों ने सपोर्ट किया।
हम्म।
मैं वहाँ छः तीन साल तक कॉलेज में पढ़ाया भी as a music teacher, Pal Rajendra B Ed college में।
hmm. हम्म।
फिर आपको एन डी भूता है स्कूल है, वहाँ भी मैंने पढ़ाया।
हम्म।
उसके बाद अभी मैं जॉब नहीं कर रहा हूँ, सरकार नौकरी आ, मुझे रास नहीं आ रही है। मैं बिहार से भी मतलब बीपीएससी में भी मतलब टीचर में आया, रिजल्ट आया, लेकिन मुझे मतलब नौकरी नहीं करना था। तो क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि नौकरी जो करते हैं उनके लिए तो अच्छी बात है ना, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि कलाकार, एक संगीतकार और एक पहलवान, एक डॉक्टर को आप नौकरी भी नहीं रख सकते।
हम्म। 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 हम्म।
उसको छोड़ दीजिए, उसको आज़ादी दीजिए। क्रिकेटर अगर शायद आज महेंद्र सिंह धोनी अगर कहीं ओ टी टी का जॉब करते होते तो महेंद्र सिंह एक इंडिया को इतना बड़ा कप्तान नहीं मिलता, इतना बड़ा क्रिकेटर नहीं मिलता।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं मुझे मतलब ऐसा लगा कि नहीं, देखते हैं, संघर्ष करते हैं और मांगने से क्या नहीं मिलता है, मांगने से और चाहने से क्या नहीं होता है।
हम्म।
एक मैंने शेर भी लिखा है कि अगर हौसला हो नदी में तैरने की तो कश्ती भी मिलेगी, किनारा भी मिलेगा।
हम्म।
जीवन में की होगी अगर किसी की मदद तो दो वक्त की रोटी और साथ चलने का सहारा भी मिलेगा।
हम्म।
रख हौसला इस जीवन के जंग को जीतने की, रख हौसला इस जीवन के जंग को जीतने की, सफल हुए तो ठीक है, वरना जीतने का मौका दोबारा भी मिलेगा। इसी जज्बा, इसी जुनून के साथ हम चल दिए और चल दिए तो लोग मिलते गए, अच्छा अच्छे अच्छे लोग मिले।
हम्म।
मैंने फिल्मों में, कई फिल्मों में गाना भी गाए हैं।
हम्म।
मुझे ओम झा सर जी हमारे इंडस्ट्री के सबसे बड़े म्यूजिक डायरेक्टर हैं। अभी मरून कलर सरिया जो गाना भोजपुरी में सबसे बड़ा हिट हुआ, हमारे गुरुजी का ही कंपोजिशन में हुआ, हमारे गुरुजी ही म्यूजिक डायरेक्टर हैं ओम झा सर जी।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं बड़े भैया कुमार सत्यम जी हमारे गुरु हैं, उनसे भी मैं सीखता हूँ।
चलिए।
और यहाँ डॉक्टर रविंद्र सर में मतलब यहाँ का जो शिक्षा हुआ मेरा दानिका संगीत महाविद्यालय डॉक्टर रविंद्र सर के यहाँ पे हुआ, ग्रेजुएशन मेरा हुआ।
हम्म। हम्म।
फिर एमए किया मैं यहीं के राजीव पांडे जी हमारे बड़े भैया हैं, उनके स्कूल से, उनके कॉलेज से मैं एमए किया हूँ।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ से मतलब छोड़कर मुंबई देखिए परेशानी किसको नहीं है, अगर आप परेशानी नहीं है तो समझिए कि इंसान आप नहीं है। अगर शरीर में कुछ हलचल नहीं है तो मुर्दा के समान है, है ना।
हम्म।
तो मैं वही सोचा कि चलो चलते हैं, लेकिन लोग मिलते गए, काम होते गया, सब चीज़ होते जा रहा है और भी आगे होगा आप लोग के आशीर्वाद से।
चलिए अब फिर आ गए, फिर आ गए अपने बिहार मट्टी, अपने मिट्टी के पास आ गए। और क्योंकि बिहार में जब छठ पूजा होता है और इनकी माँ जब घर में इनकी माँ जब छठ कर रही हैं तो बुलावा आया कि बेटा मुंबई से अब घर आ जा, तो दौड़ते हुए आप आ गए।
जी बिल्कुल, मैं गाड़ी से आ गया, <laughs> मैं फोर व्हीलर से, अपने ही गाड़ी से आ गया, फोर व्हीलर से आ गया, दो हजार किलोमीटर चला के।
आप अपने ही गाड़ी से ही आ गए। चलो बाबा, चलिए हम चाहेंगे कि आगे भी छठ गीत गाएं आगे। हम्म।
अरे हम तो से पूछी बरतिया बरती या से केकरा लागे, अरे हम तो से पूछी बरतिया बरतिया से केकरा लागे, से करेलू छठ बरतिया से केकरा लागे, से करेलू छठ बरतिया से केकरा लागे, कि हमरो जे बेटवा कवन ऐसन बेटा वा से ओकरे लागे, कि हमरो जे बेटवा कवन ऐसन बेटा वा से केकरा लागे, हम करेली छठ बरतिया से ओकरे लागे, हम करेली छठ बरतिया से ओकरे लागे।
तो चल चलिए दोस्तों, हम मिलते हैं एक अच्छे वीडियो के साथ और फिर हम मिलेंगे और मिलते ही रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।
जय भारत।